Hello friends, welcome to my channel study online. In this video I will do exercise 2.7 question number 5. Question number 5 में divide करना है 7 divided by 3.5 तो इसको लिख सकते हैं 7 divided तो multiply कर देंगे और 3.5 है 3.5 है नीचे डियनमेटर कुछ नहीं है तो 1 हो जाएगा जस्ट इसका अब रेशिप्रोकल कर देंगे 1 by 3.5 तो 7 multiplied 1 अब 3.5 है यहाँ पर decimal हटाना है तो decimal हटाना है, decimal के बाद का digit देखना है तो इससे एक digit है फिर 5 है तो इसमेंज एक digit है तो हम एक 0 देंगे जीरो दे दिये अगर numerator में अगर numerator में नमबर रहेगा तो इसको 0 देंगे divided by denominator में होगा तो इसको पॉइंट हटाए है तो 10 इसको numerator में लिखेंगे अब इसको डिवाइट करेंगे, 7 अब यह 35 हो गया, 7 से इसको cancel किया है तो 5 times में cancel हो रहा है अब यहाँ पर 5 को 2 times में cancel कर रहे है तो आंसर आजाएगा 2 Question No.2 में है 36 divided by 0.2 तो 36 divided इसको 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 भी लिख सकने है डिवाइड है तो 0.2 है तो इहाँ पर decimal आटाएगे decimal के बाद एक डिजिट है तो इसको हम 10 लिख देंगे 10 नीचे देंगे अब इसको 36 हो गया अब यह डिवाइड है तो इसको हम multiply कर देंगे और उसके बाद अला जो नंबर उसको reciprocal कर देंगे इसको हम लिख सकते हैं तू से 10 को डिवाइड करेंगे तो यह 5 तेंग में क्यांसिल हो रहा है तो 36 इंटो 5 को से multiply करेंगे तो 35 इंटो 5 तो 36 इंटो 5 करेंगे जा ऑन धी करेंगे तो 30 इंटो 5 को से नमबर थर्ड अब यहां पर decimal हटाएंगे, तो decimal हटाने के बाद उसके बाद digit देशने, digit 1 है, means divided by 10 दे देंगे, अब 3.25 में decimal हटाएंगे, decimal के बाद digit देखना है कि कितना है, तो 2 डिजिट है, 2 और 5 है, means 2 डिजिट है, तो उसका denominator में 2 0 देंगे, इसका मतलब 100 से divide हो जाएगा, Now, अब इसको लिख सकते हैं, 325 divided by 100, divide है तो multiply कर देंगे, और divide के बाद न जो number होता है, उसका reciprocal करेंगे, means 10 by 5 हो जाएगा, 1010 cancel हो जाएगा, अब यहाँ पर 5, 325 को divide करेंगे, तो यह 65 में, 65 times में cancel होगा, तो यहाँ आजाएगा, 65 by 10, it means 6.5, यहाँ एक 0 है, तो फिर, एक 0 means one digit के बाद decimal डालना है, तो यहाँ पर गिन करके, सिर्फ एक डिजिद के बाद, तो point दे दिये, तो 6.5 हो जाएगा answer, Q4 में है, 30.94 divided by 0.7, 30.94 divided by 0.7, तो सबसे पहला है decimal को हटाना है, तो यह 30.94 में decimal हटाएगे, तो दो दिजिदे दे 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 दे, 0.7 में एक डिजिद है, डिजिद के बाद, तो यहाँ पर एक 0 दे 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 दे, इसमेंस 10 से वो डिवाइड होगा, Now, 30.94 हो गया, divided by 100, अब डिवाइड है जो मतिक नहीं कर देंगा, उसके बाद आद नमर को रेसिप्रोकल कर देंगे, 10 by 7 हो जाएगा, 1010 कैंसल हो जाएगा, 7 से 3094 को डिवाइड करेंगे, तो यह कैंसल हो जाएगा 442 टाइमस में, अब यहाँ पर, 442 टिवाइड बाई 10 है, तब 10 है, मिन्स एक दिवाइड के बाद डेसिमल देना है, तो 44.2 हो जाएगा, Q5 में है, 0.5 दिवाइड बाई 0.25, 0.5 दिवाइड बाई 0.25, तो 0.5 है, तब डेसिमल हटाएंगे, तब यहाँ पर लिखेंगे 10, अब 0.25 है, तो यहाँ पर डेसिमल हटाएंगे, डेसिमल के बाद दो डिजिट है, तब यहाँ पर 100 लिख देंगे, अब इसको लिखेंगे, 5 बाई 10, अब डिवाइड है तो वो मुल्टिप्लाई हो जाएगा, 25 बाई 100 है, डिवाइड के बाद वाले भी नंबर होता है, वो रेशिक को प्रोकल हो जाएगा, तो 100 बाई 25, नव, 10 और 10 चांचल हो जाएगा, 5 से 25, 5 तांच में चांचल हो जाएगा, 5 भी चांचल हो जाएगा, 10 तो तांच में, इच मेंज, आंसर आजाएगा, 2, नव, कॉच्छ नमबर 6 में है, 7.75 दिवाइगा, 0.25 नव, 7.75 दिवाइगा, दिवाइड़ बाई, 0.25 तो आपके पर देसिमल काएगे, तो देसिमल के बाद, यहां पर 2 डिजिट है, तो 2 डिजिट है, इस मींज, 2 0 मतलब 100 से दिवाइड होगा, उसी तरह से 0.25 है, तो देसिमल काएगे, उसके दो डिजिट है, तो 100 लिखेगे, तो 775 दिवाइड़ बाई, दिवाइड़ तो मल्टिप्लाई करदेंगे, और उसके बादा नंबर को रेसिप्रोकल करदेंगे, इसमेंज, 100 बाई 25, नव 100 बाई 25, नव 100 बाई 25 से इसको डिवाइड करेंगे, 775 को, तो 31 टाइम्स में ये कैंसिल हो रहा है, तब आंसर आ जाएगा, 31, Question No. 7, Question No. 7 में है, 76.5 दिवाइड बाई 0.15, Now, 76.5 दिवाइड बाई 0.15, अब एसमेर आंगे, तो डिवाइड से इसिप्रोकल करेंगे, तब आंगे, उसके बाद, 0.15 डेसिमर के बाद 2 डेसिमर के बाद 2 0 डालेंगे 100 से डिवाइड हो जाएगा Now, 765 डिवाइड बाइ 10 डिवाइड है तो मुर्टिप्लाई करेंगे 100 बाइ 15 10 और 10 गैंसिल हो जाएगा 15 को 765 से डिवाइड करेंगे 51 इंटू 10 51 इंटू 10 तो 510 हो जाएगा 37.8 divided by 1.4 37.8 divided by 1.4 Decime हो जाएगे Decime को अच एक डिवाइड हो जाएगे एक जिरो लिखेंगे, 1.4 में भी देशिन होता है, हाथ आएंगे, उसके एक दिजित है, तो वन जिरो लिखेंगे, now 30, 378, divided by 10, अब दिए है तो मुल्टिप्लाई कर देंगे, अब नमबर है 14 by 10, उसको रेसिप्रोकल कर देंगे, 10 by 14, तो 10 10 कैसिल हो जाएगा, 14 से 378 को डिवाइट करिमें, तो इसके चैसल होगा 27 तामें, तो आशर आजाएगा 27, क्यों नमबर 9, 2.73 divided by 1.3, 2.73 divided by 1.3 Decimal हटाएंगे, decimal के बाद 2 digit है तो 2 0 देंगे Similarly, 1.3 में decimal हटाएंगे Decimal के बाद 1 digit है It means, 1 0 देंगे तो 10 दिवाइड हो जाएगा Now, अब यह अहां पर लिखेंगे 273 by 100 Divide है, तो multiply हो जाएगा अब उसके बाद नमबर को reciprocal करेंगे 10 by 13 हो जाएगा 1 0 और 1 0 Cancel हो जाएगा 13 से 273 को divide करेंगे Then we get 21 21 21 by 10 अब यहां पर decimal डालना है 21 दिख देंगे उसके बाद divided by 10 है 10 means 1 0 तो 1 digit के बाद जास पीछे से count करना है तो एक डिजिट के बाद यहां पर एक डिजिट हो गया उसके बाद point होगा मतलब 2.1 That is the answer इसी तरह मेरे latest videos देखने के लिए मेरे चैनल के subscribe, like और share कीजिए और कीजिए और कीजिए